Health tec channel पे आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपको nutrozyme syrup के बारे में जानकारी देंगे, जो कि बहुत ही बेहतरीन syrup है। इस वीडियो में जानेंगे कि इसका इस्तेमाल किन किन समस्याओं में किया जाता है, इसको कैसे इस्तेमाल करना है, इसके डोज के बारे में, इसकी मार्केट प्राइस कितनी है, इसके कंटेंट, साइड इफ़ेक्ट, इन सब के बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो वीडियो को पूरी देखें ताकि आपको nutrozyme syrup के बारे में पूरी तरह से जानकारी मिल सके। तो nutrozyme syrup इसके मार्केट प्राइस की बात करें तो इसकी मार्केट प्राइस एक सौ पाँच रुपये है और ये 200 सौ एम एल की पैकिंग में आता है। और इसके कंपनी की बात करें तो इसको सिप्ला लिमिटेड कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। बहुत ही बेहतरीन ये कंपनी है और बहुत ही मशहूर ये syrup है, तो आपको हर जगह बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। आइए जान लेते हैं इसके कंटेंट के बारे में, इसमें क्या मिलाया गया है। तो इसमें diastase and pepsin होता है। इसके प्रत्येक फाइव एम एल में डाइस्टेट जो कि पचास एम जी में होता है और पेप्सिन जो कि दस एम जी में होता है। तो आइए जान लेते हैं nutrozyme syrup के यूजेज के बारे में, इसका इस्तेमाल किन किन समस्याओं में किया जाता है। तो इस syrup का इस्तेमाल अपच की समस्या को ठीक करने के लिए किया जाता है। जब भोजन शरीर में अच्छी तरह से नहीं पच पाता है तो इस syrup का इस्तेमाल किया जाता है। जब भोजन अच्छी तरह से नहीं पचता है तो कई अन्य प्रकार की समस्याएं भी होती हैं, जैसे कि पेट में गैस बनना, खट्टी डकारें आना, इसके अलावा खून की कमी होना, कमजोरी होना, ये सब समस्याएं भी होती हैं क्योंकि भोजन जो है अच्छी तरह से पच नहीं पाता है। तो इस syrup का इस्तेमाल करने से भोजन अच्छी तरह से पच जाता है और अपच के कारण जितनी समस्याएं होती हैं वो सब भी ठीक हो जाती हैं। तो बहुत ही बेहतर ये syrup है अपच की समस्या को ठीक करने के लिए। आइए जान लेते हैं इस syrup को कितनी मात्रा में इस्तेमाल करना है, इसके डोज के बारे में। तो nutrozyme syrup को एक एडल्ट व्यक्ति 10 से 15 एम एल दिन में 2 से 3 बार ले सकते हैं। इस syrup का इस्तेमाल खाना खाने के तुरंत बाद ही करना होता है, तो दिन में जितनी बार खाना खाएं उतनी बार इस syrup का इस्तेमाल कर सकते हैं। Nutrozyme syrup को लेने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर ले लेना चाहिए, तभी इसका इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि डोज जो है एज और वेट के हिसाब से अलग अलग होता है और कितने दिन तक इस्तेमाल करना है ये समस्या के ऊपर निर्भर करता है। तो डॉक्टर आपको जितनी मात्रा में कहें उतनी ही मात्रा में इसका इस्तेमाल करें। और आइए जान लेते हैं nutrozyme syrup के साइड इफ़ेक्ट के बारे में, इसके क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो nutrozyme syrup के साइड इफ़ेक्ट वैसे तो बहुत ही कम ही देखे जाते हैं, लेकिन किसी किसी को जो साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं उनमें से पेट में दर्द होना, पेट में जलन महसूस होना, कब्ज होना, दस्त की समस्या, गला सूखना, इसके अलावा जीभ मचलाना या उल्टी होना, ये सब साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं जो कि किसी किसी को हो सकते हैं, सभी को नहीं होते हैं। तो इस syrup का इस्तेमाल करने से अगर ये सब साइड इफ़ेक्ट होते हैं या इसके अलावा कोई साइड इफ़ेक्ट होते हैं तो इसको बंद कर दें और अपने डॉक्टर से संपर्क कर लें। तो यह थी हमारी आज की जानकारी nutrozyme syrup के बारे में। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें।